गुड बॉर्निंग दियर स्टूरेंज आज हम करेंगे अपना सैवन चैक्टर सैवन चैक्टर शुरू करने जा रहे हैं हम जिसका निम है नंबर्स फ्रॉम 51 तू 100 अब तक हमने 1 तू 50 नंबर्स किये हैं आज हम करेंगे 51 तू 100 ठीक है नौविंग दी नंबर्स 51 तू 100 मतलब हम जो 51 से 100 तक नंबर्स हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे उनके बारे में जानेंगे तो यह वाले मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी करवाई है जैसे यह 50 प्लस 1 इस इक्वल 51 यह डोट है यहां पर राइट है 50 यह वोक्स 50 का है फिर 1 प्लस किया तो इस इक्वल यह यहां चला गया एक्स्ट्रा 50 प्लस 1 फिफ्टी वन 50 को हम ऐसे भी बोल सकते हैं 5 तैंस प्लस 1 फिफ्टी वन 50 प्लस 2 इस इक्वल 52 5 तैंस प्लस 2 फिफ्टी तो 50 प्लस 3 इस इक्वल 53 5 तैंस प्लस 3 वन इस इक्वल 53 50 प्लस 4 इस इक्वल 54 5 तैंस प्लस 4 वन इस इक्वल 54 50 plus 5 is equal 55 5 tenths plus 5 ones is equal 55 50 plus 6 is equal 56 5 tenths plus 6 ones is equal 56 50 plus 7 is equal 57 5 tenths plus 7 ones is equal 57 50 plus 8 is equal 58 5 tenths plus 8 ones is equal 58 50 plus 9 is equal 59 5 tenths plus 9 ones is equal 59 50 plus 10 is equal 60 5 tenths plus 10 ones is equal 60 तो ऐसे ही आपको जैसे मैंने ये करवाई हैं ये आगे करने हैं और हम क्या करेंगे? हम 1 से 20 तक numbers name spelling learn करते हैं खिक है उसके बाद हम क्या करेंगे? जैसे हम 20 की आती है 20 की आती है तो हम 20 के बाद 21, 22, 23 ऐसे write करते चले जाते हैं लास्ट में फिर 29 के बाद 30, 30 के बाद 30 के बाद हम क्या करेंगे? 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 40 के बाद फिर वो ही 41, 42, 43 ऐसे ही हम 99 तक कर सकते हैं और 99 के बाद क्या था है? 90 प्लस 10, 90 प्लस 10 is equal 100 तो यह हमारे नमबस से 51 तो 100 इसके बाद यह read the following numbers in figure यह counting है हमारे 100 या निचे ही आपको उसके बाद क्या दिया गया है? यहां पर read, first read and then write following numbers. इन numbers को आपको read करना है फिर उसके बाद आप यहां पर write करोगे इनको देख देख के साफ साफ writing में बिल्कुल जैसे यहां पर किया गया है साफ साफ करना है बिल्कुल देख के यही तक आज हम इसको करेंगे